Techy Maze channel को सब्सक्राइब करें और इस चैनल की वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ।
Hello guys, I am Neha, welcome back to my channel Techy Maze. तो फ्रेंड्स, मैंने आपको अपनी पिछली वीडियोस में AnyDesk ऐप के बारे में बताया है। उसी AnyDesk ऐप की जो सेटिंग्स हैं उसमें कुछ चेंजेस हैं। अब कुछ चेंजेस आए हैं, कुछ अपडेट हुई AnyDesk ऐप। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ उसकी सेटिंग्स में क्या-क्या चेंजेस हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो फ्रेंड्स, आपको दोनों फ़ोन्स पे AnyDesk ऐप को इंस्टॉल करना होगा। आप प्ले स्टोर से इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। मैंने ऑलरेडी अपने फ़ोन में इंस्टॉल किया हुआ है। तो हम इसे ओपन करेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, सबसे पहले जब ओपन करते हैं, पहले आपका डायलॉग ओपन होता है प्राइवेसी स्टेटमेंट। आप इसे यहाँ से ओके कर दीजिए। नेक्स्ट है प्लगइन अवेलेबल। फ्रेंड्स, अगर आपके फ़ोन में ये डायलॉग आता है प्लगइन का कि प्लगइन इंस्टॉल करें, तो यहाँ से ओके करना, आपको प्लगइन को इंस्टॉल करना है। अगर आपके फ़ोन में ये डायलॉग नहीं आता तो आपको इसके इंस्टॉल की, इसको इंस्टॉल करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। ये ऑटोमेटिकली अपने अकॉर्डिंग आपके फ़ोन के रिलेटेड जो भी प्लगइन होगा वो अपने आप इंस्टॉल हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, जो प्लगइन है वो इंस्टॉल हो चुका है। तो देखिए अब आ चुका है प्लगइन एक्टिवेट, एक्टिवेशन। तो फ्रेंड्स, हमें प्लगइन को एक्टिवेट करना है, प्रेस ओके। यहाँ से आपके पास ये देखिए इंस्टॉल सर्विस नाम से है, टू सर्विस इंस्टॉल है। यहाँ से आप ओके करेंगे, इसे एनेबल करना होगा। तो यहाँ से ये जो आपका प्लगइन है वो एक्टिवेट हो चुका है। बैटरी ऑप्टिमाइजेशन, तो देखिए फ्रेंड्स, ये आपका यूआई है AnyDesk का। तो मैं आपको एक बात बताना चाहती हूँ, इसमें क्या है कि AnyDesk की जो सेटिंग्स है वो चेंज हो चुकी हैं। तो क्या सेटिंग्स चेंज हुई हैं? तो फ्रेंड्स, जब हम कनेक्शन बनाते हैं, सपोज हम कनेक्शन की बात करते हैं, कनेक्शन बनाते हैं। फ्रेंड्स, ये मेरा रिमोट फ़ोन है और ये मेरा फ़ोन है। मैं इस फ़ोन में इस फ़ोन को एक्सेस करना चाहती हूँ। तो यहाँ से पहले मैं इसकी रिमोट आईडी एंटर करूँगी, three zero five three double nine eight nine four. मैंने कनेक्शन की रिक्वेस्ट सेंड की है। तो ये देखिए, सबसे पहले आपके पास आएगा सिक्योरिटी वार्निंग। ये एज यूजुअल जैसे पहले भी आता है सेम वही है, इसमें है। आपको ये एक्सेप्ट करना होगा। उसमें आपको ये बता रहा है कि जो दूसरा पर्सन है वो आपके फ़ोन को, आपके डिवाइस को सब कुछ देख सकता है। तो यहाँ से आप इसे एक्सेप्ट करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए इनकमिंग कनेक्शन रिक्वेस्ट जो पहले ऐसे नहीं आती थी बट अब ऐसे आने लगी है। ये देखिए परमिशन कैसी चाहिए आपको। यहाँ पे देखिए default, screen sharing, full access और unattended access, और साथ में आ रहा है ये लास्ट में है स्कैम प्रोटेक्शन।
तो फ्रेंड्स सबसे पहले आता है डिफ़ॉल्ट। डिफ़ॉल्ट में क्या है, जब आप इसे ऐसे करेंगे तो यहाँ पे आपको शो हो जाएगा कि बाय डिफ़ॉल्ट ये सब कुछ एनेबल है, सिर्फ एक आपका जो ये ऑडियो ऑप्शन है ये एनेबल नहीं है। ये एनेबल इसलिए नहीं है क्योंकि आपने अपने AnyDesk ऐप की जो ऑडियो, जो microphone है वो ऑफ है, वो आपने ऑफ किया हुआ है। जब आप इसे ऑन करेंगे तब ये आप, तब एनेबल होगा, उससे पहले एनेबल नहीं होगा। तो मैं आग-, वीडियो में आगे आपको बताऊंगी कि वो एनेबल कैसे करना, कहाँ से होगा। तो डिफ़ॉल्ट में क्या है फ्रेंड्स, जब आप डिफ़ॉल्ट यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे तो इसमें आपको ये शो करेगा आप अपने अकॉर्डिंग कि मतलब ये आपका जो रिमोट यूज़र है, आपका फ़ोन वो सब कुछ ये एक्सेस कर सकता है। आप अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग अगर आप चाहते हो कि वो मेरा फाइल मैनेजर यूज़ ना करे तो आप इसे यहाँ पे अनटिक कर देंगे। ओके, आप कुछ और भी चाहते हो तो वहाँ से भी आप इसको जैसे यहाँ पे डिसलेक्ट करेंगे तो वो चीज़ को वो एक्सेस नहीं कर पाएगा। ओके, तो ये तो है डिफ़ॉल्ट। अब नेक्स्ट आता है स्क्रीन शेयरिंग। जैसा कि आपको पता है, नाम से पता चल रहा है स्क्रीन शेयरिंग क्या होता है। हम एक मोबाइल को दूसरे मोबाइल में Remote Control नहीं कर सकते, सिर्फ उसकी स्क्रीन शेयर कर सकते हैं। तो ये भी देख लेते हैं इसमें क्या होता है। स्क्रीन शेयर में ये देखिए, सबसे पहले आता है जब हम स्क्रीन को शेयर करते हैं तो जो काम यूज़र कर रहा है वो हम अपने मोबाइल में देख सकते हैं, हम उसके फ़ोन में कुछ चेंजेस नहीं कर सकते, हम खुद कुछ नहीं खोल सकते। ये होता है स्क्रीन शेयर। लेकिन इन्होंने स्क्रीन शेयर में भी ऑप्शंस दिए हैं, अगर आप चाहते हो कि मेरे फ़ोन का वो ये चीज़ एक्सेस कर पाए तो यहाँ से आप उसे टिक करेंगे, उसे एनेबल करेंगे। ये देखिए, use the file manager. Suppose मैं अपना, मेरा मोबाइल कोई और यूज़ कर रहा है तो उस टाइम पे मेरे को चाहिए कि मैं, मतलब मेरे कोई फाइल्स का काम है तो मैं क्या करूँगी, वहाँ पे यूज़ द फाइल मैनेजर को ही टिक करूँगी, इसको ही अलाउ करूँगी, तो उसको परमिशन दे दे कि तुम मेरे फ़ोन की फाइल को यूज़ कर सकते हो। ओके, देखिए ऐसे करके यूज़ कर सकते हो, बाकी वो कुछ नहीं छेड़ सकता आपके फ़ोन में, सिर्फ फाइल मैनेजर ही यूज़ कर सकता है। तो ये होता है स्क्रीन शेयर। तो चलिए स्क्रीन शेयर का करके देखते हैं। सबसे पहले आप यहाँ से इसे एक्सेप्ट करेंगे तो फ्रेंड्स आपके पास आ रहा है स्टार्ट रिकॉर्डिंग और कास्टिंग विद AnyDesk. फ्रेंड्स ये ऑप्शन आएगा ही आएगा, ये डायलॉग ओपन होगा, इसके बाद ही आपका कनेक्शन बनेगा। ये आपके फ़ोन का डायलॉग है, कोई एप्लीकेशन का डायलॉग नहीं है। मैं आपको एक बात और बता दूं फ्रेंड्स, मेरे पास काफ़ी क्वेरीज आई हैं, मेरे से बार बार पूछने कि इसको कैसे स्किप कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस, इसका स्किप करने का कोई तरीका नहीं है। तो यहाँ से जब स्टार्ट नाउ प्रेस करेंगे तो देखिए कनेक्शन बन चुका है। अब मैंने यहाँ पे क्या किया था, स्क्रीन शेयरिंग, तो मैं यहाँ से देखिए टच कर रही हूँ, नहीं चल रहा। तो मैं यहाँ से बैक करूँगी तो मैं यहाँ देखती हूँ जो काम मैं अपने फ़ोन में कर रही हूँ दूसरा यूज़र सिर्फ देख पा रहा है उसको। ये देखिए, और कुछ नहीं हो रहा है यहाँ पे, क्योंकि मैं टच कर रही हूँ कुछ नहीं चल रहा, बट यहाँ चल रहा है। तो फ्रेंड्स ये होता है स्क्रीन शेयरिंग। ओके, तो अब नेक्स्ट की बात करते हैं।
तो फ्रेंड्स अब नेक्स्ट ऑप्शन की हम बात करते हैं। हम कनेक्शन रिक्वेस्ट सेंड करते हैं। तो देखिए यहाँ पे कनेक्शन आ चुका है। यहाँ प्रीवियस सेशन का मतलब यह है कि परमिशन प्रोफाइल आपने क्या रखना है, जो आपने पहले जो सेशन बनाया वही वाला रखना है तो आप सीधा एक्सेप्ट कीजिए, अदरवाइज यहाँ से आप चेंज करना चाहते हैं तो चेंज कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स अब बात करते हैं डिफ़ॉल्ट की। डिफ़ॉल्ट में गए और मैंने यहाँ से इसे किया एक्सेप्ट, दोबारा से आया, यहाँ से मैं करूँगी स्टार्ट नाउ। तो यहाँ पे मेरा फ़ोन चल चुका है। ये देखिए मैं रिमोट फ़ोन को अच्छे से एक्सेस कर सकती हूँ। आप यहाँ पे रिमोट फ़ोन को एक्सेस कर सकते हैं। फ्रेंड्स अब मैंने अभी आपको बताया था कि वॉइस जो है आप नहीं सुन सकते रिमोट फ़ोन की, तो वॉइस सुनने के लिए आपको क्या करना होगा, आप सबसे पहले रिमोट फ़ोन का AnyDesk ओपन करेंगे। यहाँ पे आप जाएंगे, यहाँ पे है सेटिंग्स, सेटिंग्स में आपने जाना है ऑडियो ऑप्शन पे। तो यहाँ पे है ट्रांसमिशन, एनेबल ऑडियो ट्रांसमिशन, ये microphone है, इसे आपको एनेबल करना होगा while using this app. Friends इसे हम बैक करते हैं। आप सोच रहे होंगे कि अब मैं उस फ़ोन की ऑडियो सुन लूँगा, ऐसा नहीं है, आप एकदम से ऑडियो नहीं सुन सकते, आपको पहले कनेक्शन को डिसकनेक्ट करना होगा। यहाँ से आप कनेक्शन को डिसकनेक्ट करेंगे तो फ्रेंड्स ऑडियो का ऑप्शन जो है वो हमने एनेबल कर दिया, यानी माइक्रोफोन जो है रिमोट फ़ोन में वो एनेबल है। तो अब दोबारा से कनेक्शन बनाएंगे, यहाँ से हम कनेक्शन बनाएंगे, यहाँ रिक्वेस्ट आएगी हमारे पास। तो यहाँ पे है देखिए प्रोफाइल परमिशन जो है हमारे पास प्रीवियस सेशन, यानी कि जो पहले हमने अभी किया था वही सेशन यहाँ चलेगा। तो फ्रेंड्स सिर्फ एक चीज़ इसमें डिफरेंट है, देखिए ऑडियो ऑप्शन जो है वो एनेबल हो चुका है क्योंकि हमने microphone को अभी एनेबल किया है। तो यहाँ से इसे एक्सेप्ट करते हैं, यहाँ से स्टार्ट नाउ। तो फ्रेंड्स देखिए आपको डिस्टर्बेंस सुन रही होगी, जो ये डिस्टर्बेंस है यहीं से पता चल रहा है हमारी जो आवाज़ है वो वहाँ पे जा रही है, यानी कि उधर से ये आवाज़ जो है यहाँ पे ट्रांसफ़र हो रही है। अगर मोबाइल की आप ऑडियो सुनना चाहते हैं तो आप वो भी सुन सकते हैं। ये दोनों फ़ोन बहुत नज़दीक है इसीलिए ये डिस्टर्बेंस थोड़ी क्रिएट हो रही है। तो आप ये देखिए, ये देखिए, तो यहाँ से आप देख सकते हैं जो वॉइस है वो ट्रांसफ़र हो रही है। यहाँ से हम microphone को बंद करेंगे क्योंकि डिस्टर्बेंस बहुत ज़्यादा क्रिएट हो रही है। तो अभी मैंने आपको बताया स्क्रीन शेयरिंग और डिफ़ॉल्ट ऑप्शन के बारे में। तो चलिए अब नेक्स्ट की बात करते हैं। तो फ्रेंड्स अब नेक्स्ट की बात करते हैं, दोबारा से हम कनेक्शन बनाएंगे। हमारे पास जो नेक्स्ट है वो हमारे पास आता है फुल एक्सेस। फुल एक्सेस में क्या होता है, ये भी बिल्कुल सेम है, जो डिफ़ॉल्ट है सेम ये फुल एक्सेस है। ये देखिए यहाँ पे ऑडियो फिर हमारी डिसेबल हो चुकी है क्योंकि मैंने अभी जो ऑडियो ऑप्शन है उसे डिसेबल किया है, ठीक है, microphone को बंद किया है, तो इसी वजह से ये ये हमारी जो है डिसेबल हो चुकी है। तो देखिए फ्रेंड, फुल एक्सेस में भी बिल्कुल सेम है, आप अपने अकॉर्डिंग इसको अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग सिलेक्ट और डिसलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है हमारे पास unattended access. Friends, unattended access में क्या होता है, जब हम अनअटेंडेड एक्सेस की बात करते हैं तो हमें यहाँ पे एक पासवर्ड को सेट करना होता है। तो उसके बाद है ताकि अगली बार जब हमारे पास जब हम कनेक्शन बनाएं तो डायरेक्टली पासवर्ड डालें, वहाँ पे ये कनेक्शन की रिक्वेस्ट ना जाए, जो बार बार रिक्वेस्ट आ रही है रिक्वेस्ट नहीं जाएगी, ऑटोमेटिकली कनेक्शन बन जाएगा। तो इसे आप एक्सेप्ट करेंगे तो यहाँ से स्टार्ट now press करना होगा। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से कनेक्शन बनेगा। में सेटिंग्स में जाएंगे, सेटिंग्स में जाएंगे सिक्योरिटी ऑप्शंस पर। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आपके पास आएगा परमिशन, परमिशन प्रोफाइल, जिसे आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ पे है अनअटेंडेड एक्सेस, तो अनअटेंडेड एक्सेस आ चुका है। यहाँ से इसे आप एनेबल करेंगे, एनेबल अनअटेंडेड एक्सेस। यहाँ पे आपने पासवर्ड लिखना है, आप पासवर्ड अपने अकॉर्डिंग कुछ भी लिख सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ से प्रेस करेंगे ओके, जैसे ही पासवर्ड सेट करेंगे आप ओके कर देंगे, क्लोज। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम दोबारा से कनेक्शन बना के देखते हैं, फिर से कनेक्शन बनाएंगे। तो यहाँ पे पासवर्ड आप डालेंगे, जो भी आपने पासवर्ड लगाया होगा। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पासवर्ड डाला है, प्रेस ओके। तो देख लीजिए कनेक्टिविटी स्टार्ट हो चुकी है, लेकिन आपके पास ये डायलॉग जरूर ओपन होगा, स्टार्ट रिकॉर्डिंग और कास्टिंग विद AnyDesk. तो यहाँ पे आपको स्टार्ट ना हो तो प्रेस करना ही पड़ेगा। तो ये देखिए कनेक्शन बन चुका है। तो फ्रेंड्स ये कुछ चेंजेस थे AnyDesk की सेटिंग्स में। जब इसे डिस्कनेक्ट करती हूँ और यहाँ से इसे बैक कर दिया, इस टाइम पे जब मैं यहाँ से दोबारा कनेक्शन बनाती हूँ तो वो कनेक्शन नहीं जा रहा। ये देखिए, तो यहाँ से वो कनेक्शन जो है रिक्वेस्ट नहीं आ रही। ये देखिए यहाँ पे ये तो कर देंगे आप, प्रेस ओके। देखिए वेटिंग फॉर इमेज आ रहा है लेकिन कनेक्शन नहीं बन पा रहा, ऐसा क्यों? तो फ्रेंड्स मैं आपको बता देती हूँ, ऐसा इसलिए क्योंकि यहाँ पे जो AnyDesk ऐप है ये ओपन नहीं है, तो इसलिए ऐसा हो रहा है। अगर आप ये AnyDesk ऐप को बंद करना चाहते हैं और उस टाइम पे आप AnyDesk ऐप को बंद करना चाहते हैं, उसके बाद की कनेक्शन की रिक्वेस्ट आपके पास तब भी आ जाए, तो ये AnyDesk ऐप को आपको पहले बैकग्राउंड में चलाना होगा। तो उसके लिए आपको फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ पे आपको सेटिंग्स पे जाना है, सेटिंग्स के बाद आपको जाना है सिक्योरिटी पे, और यहाँ पे आपको एनेबल करना है इंटरेक्टिव एक्सेस में आपको एनेबल करना होगा always show incoming session request. ये देखिए, तो उसके बाद आप इसे बैक करेंगे। अब यहाँ से हम कनेक्शन की रिक्वेस्ट सेंड करते हैं।
यहाँ से आप प्रेस करेंगे स्टार्ट नाउ और कनेक्शन बन चुका है। That's it.
तो फ्रेंड्स, मैंने अभी आपको बताया कि AnyDesk की सेटिंग्स में क्या-क्या चेंजेस हैं। ये चार चेंजेस थे जिसके बारे में मैंने आपको बताया। चार ऑप्शन है, जब आप कनेक्शन की रिक्वेस्ट सेंड करते हैं तो रिमोट यूज़र के पास चार ऑप्शंस होते हैं, उनमें से इसको क्या-क्या सेलेक्ट करना है। तो उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक जरूर करें। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you.